Hey guys welcome back to our my new video. आज हम करने वाले हैं CONSTRUCTION CHAPTER 11 class tenth का, ठीक है। तो हमने उठा लिया अपना बुक, ठीक है। आप कंपोज पूरा भर के रखिए और इलेवन इलेवन पॉइंट वन एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन करने वाला है, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, लिखा है draw a line segment of length 7.6 centimetre. तो मैंने यहाँ पे 7.6 सेंटीमीटर का जो कि मैंने ले लिया है, ठीक है, हमारा लाइन सेगमेंट है। फिर उसके बाद क्या मतलब बोला divide it in the ratio five point, five ratio eight, ठीक है। तो हम ये भी लिख लेते हैं। फिर उसके बाद हमें बोला है कि मेज़र द टू पार्ट, मतलब इसके दो पार्ट हमें निकालने हैं, ठीक है। दो पार्ट कौन से निकालने हैं मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। ये क्वेश्चन फटाफट करते हैं क्योंकि मैंने ड्रॉ कर लिया है, क्योंकि आ, चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद आपने लाइन सेगमेंट यहाँ पर कंप्लीट कर दिया, उसको नाम दे दीजिए ए बी। फिर यहाँ से एक एक्यूट एंगल, ठीक है, एक्यूट एंगल कोई भी मतलब रैंडम, लेकिन थोड़ा पास में रहना चाहिए, एक्यूट एंगल ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है। फिर उसका वो जो लास्ट पॉइंट रहेगा उसका नाम एक्स रख दीजिए, ठीक है। फिर यहाँ से कोई भी ए, मतलब any radius, you take any radius from compass की मदद से, इसकी कंपोज ही बोलते हैं, कंपोज की मदद से आ, आप अगर एक सेंटीमीटर लेते हैं तो अच्छा रहता है, ठीक है। तो यहाँ से आप यहाँ पर थर्टीन आर्क कर लीजिए, बिकॉज क्योंकि जो इसका फॉर्मूला है M N is equal to M plus N, ठीक है। तो जो हमारा ये है five ratio eight is equal to five plus eight is equal to thirteen है, ठीक है। तो ये हमने थर्टीन ले लिया। अभी हमें ये थर्टीन तक ये करना, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फटाफट इसका नाम लिख देता हूँ, A one, A two, A three, A four, A five, A six, A seven, A eight, A nine, A ten, A eleven, A twelve, A thirteen, ठीक है। हमने ये ए थर्टीन कर लिया। फिर उसके बाद हमें क्या करना है कि आपको याद रखना है, आपने जो यहाँ पे एंगल लिखा होगा, ठीक है, जो अल्फ़ाबेट लिखा होगा उसके, जैसे आपने यहाँ पे पी लिखा है तो P one, P two, P three, P five, P S star, ठीक है, आप यहाँ तक पहुँच गए, ठीक है। फिर उसके हमें क्या करना है कि join a B A thirteen, ठीक है, बी और ए थर्टीन को ज्वाइन करना है। तो मैं आपको ज्वाइन करके दिखाता हूँ, ठीक है। ये मैंने ज्वाइन कर दिया है बी और ए थर्टीन को, ठीक है। अभी मैं आपको इसका स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन भी इधर साइड में मैं लगा दूंगा, ठीक है, वो आप देख लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना, जो करना है आपको कर लेना, ठीक है। तो ये मैंने बी और ए थर्टीन को, ठीक है, ए थर्टीन को मैंने ज्वाइन कर लिया। अब क्या करना है हमें कि इसकी मदद से, ठीक है, ये कंपो इस कंपोज की मदद से इसको यहाँ से थोड़ा सा, मतलब आप कोई भी रेडियस लीजिए, ठीक है, कोई भी एनी रेडियस यहाँ से लिया, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, जो फर्स्ट नंबर रहता है, जैसे यहाँ पर 5.8 रेशियो दिया है, तो आपको पहले 5 पे जाना है, जो यहाँ पर 5 पॉइंट है, ठीक है, एकदम मिड में, क्लियर दिखना चाहिए, आप क्लियर करो, ठीक है। जितना साफ रहेगा उतने अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। आपने यहाँ कर लिया, फिर हमें क्या करना है, यहाँ इसका मैंने बना दिया वो, फिर उसके बाद यहाँ से हमें आर्क कर लेना है, ठीक है। फिर हमें क्या करना है, इसका, इसका और इसके बीच का जो पॉइंट है उसे हमें मेजर कर लेना है अपने कंपोस्ट में। तो अब यहाँ पर मैंने मेजर कर लिया, ठीक है, इतना है मेरा। एक मिनट और दिखा देता हूँ, देख लीजिए एकदम बराबर। फिर आपको ये पॉइंट से जहाँ से ये पॉइंट हुआ होगा, ठीक है, तो इसको यहाँ पर आर्क लगा देना, आपको यहाँ पे एक पॉइंट मिल जाएगा, ठीक है। समझ रहे हो, समझ रहे हो ना। तो यहाँ पर आपको एक पॉइंट मिल गया। तो अभी ये पॉइंट को हम जोड़ देंगे, ठीक है। तो मैं आपको जोड़ के फिर आगे वीडियो दिखाता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे ज्वाइन कर दिया है ए फाइव को, फिर यहाँ पे ज्वाइन हुआ है तो यहाँ पर इंटरसेक्ट कर रहा है, तो इसको हम कुछ नाम दे देंगे सी, ठीक है। हमने सी नाम दे दिया है। तो अभी हमें क्या करना है, ये हमारा कंप्लीट हो गया। हमें क्या बताना है कि देखो according to the six point one theorem कि जिसके भी अंदर ट्राइंगल के अंदर दो पैरेलल लाइन होते हैं तो वो सॉरी जिसके भी दो एंगल एक समान होते हैं, ठीक है, तो उसे बोला जाता है पैरेलल एंगल, ठीक है। तो ये दोनों पैरेलल हो गए तो इसका मतलब इसका जो भी होगा और इसका जो होगा तो वो एक बराबर होगा। इसका जो जितना भी इसका हाइट लेंथ सब कुछ होगा उतना इसका भी होगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया four point I mean four point question में देखिए, क्वेश्चन में ध्यान से देखिए, यहाँ लिखा है मेजर द टू पार्ट. तो टू पार्ट कौन से, मैं आपको पहले बताया था कि ध्यान से देखिएगा, मेजर द टू पार्ट. हमें क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ से ए और सी, ठीक है, ए और सी जो है, ठीक है, उसका हमें मेज़र करना है। तो ये आता है हमारा 2.9 सेंटीमीटर, ठीक है, मैंने मेज़र करके रखा और इसका आता है 4.7 सेंटीमीटर। आप इसको प्लस कर लीजिए, आपका आएगा 7.6 सेंटीमीटर, ठीक है। तो यही पूछा है। और स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन मैं यहाँ भी लिख दूँ, नहीं मैं आपको यहाँ पर, यहाँ पर आपको दिखा दूंगा, ठीक है, स्क्रीन पे आपके दिख रहा होगा अभी स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन पूरा इसका जो भी है, ठीक है। तो आप और एक चीज़ बता देता हूँ कि इस लेसन में ज़्यादातर जस्टिफाई पूछा जाएगा, ठीक है। आप तब तक नोट कर लीजिए स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन। और इसमें दो थियरम है, ठीक है, थियरम की हम अलग से वीडियो लाएंगे। अभी हम चलते हैं, आप फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। अभी हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आ चुके हैं हम अपने नए क्वेश्चन पे। इसमें से मैं आपको सेकंड क्वेश्चन करा दूंगा, थर्ड तो सेम ही है, और फोर्थ करा दूंगा, और बाकी एंगल वाले तो काफ़ी इजी हैं, तो आप खुद ही कर लोगे, ठीक है। इसमें खाली हम तीन चार क्वेश्चन करेंगे जो कि इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो हम चलिए स्टार्ट करके आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा स्क्रीन पे, ठीक है। तो हमें क्या करना है कि construct a triangle of side four centimetre, five centimetre and six centimetre and then a triangle similar to it whose side are two ratio three of the corresponding side of the first triangle, ठीक है।
इसमें पूछा गया है कि बताया गया है कि आपको फोर सेंटीमीटर दिया गया है, फाइव सेंटीमीटर दिया है, सिक्स सेंटीमीटर दिया है। तो पहले हम ये कर लेते हैं, हमने फोर सेंटीमीटर का, ठीक है, फोर सेंटीमीटर हमने एक लाइन ड्रॉ कर ली। और अभी हम, अभी देखिए आपको क्या करना है कि आप गलती क्या करते हो, यहाँ से अब ऐसे फाइव जोड़ दोगे, सिक्स जोड़ दोगे, ये नहीं करना है आपको, ठीक है। आपको इसकी मदद से, ठीक है, इसकी मदद से आपको इस साइड लेना है सिक्स, ठीक है। तो सिक्स सेंटीमीटर, सिक्स सेंटीमीटर आपको ऐसा कर लेना है, ठीक है। फिर ये जो पॉइंट है यहाँ पे, ये पॉइंट से यहाँ एक आर्क मार देना है, ठीक है, उसके आँखों में मार देना है। फिर उसके बाद करना क्या है, फिर यहाँ से फाइव सेंटीमीटर का आर्क लगाना है। तो यहाँ मैंने ले लिया है फाइव सेंटीमीटर का आर्क और यहाँ पे ये पॉइंट पे जाइए और इसको ऐसे कट कर दीजिए, ठीक है। कट कर देने के बाद आपको यहाँ एक पॉइंट मिल जाएगा, जो कि हम पॉइंट को ऐसे ऐसे कर देंगे, ठीक है। फिर आपको क्या करना है कि ये, ये, ये जो पॉइंट है, ठीक है, जो हमने फोर सेंटीमीटर लिया था, उसको हमें जोड़ना है इससे, ठीक है। तो मैं जोड़ देता हूँ, आप तब तक अपने नोट्स में करिए। हम्म, तो हमने ये भी जोड़ लिया है, ठीक है, हमने ये दोनों पॉइंट कर दिया, ठीक है। तभी हमें क्या करना है, एक एक्यूट एंगल रे करना है, ठीक है। आ, एक एक्यूट एंगल हमें ड्रॉ करना है, तो वो भी मैं ड्रॉ कर लेता हूँ। आप अपने नोट्स में ड्रॉ करते रहिए जैसे मैं बताता हूँ, ठीक है। ईजी है, बहुत ईजी है। स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन में भी दे दूँगा, ठीक है। लास्ट मतलब जब क्वेश्चन खत्म हो जाएगा तो मैं लगा दूंगा, आप स्क्रीनशॉट ले। हमने एक एक्यूट एंगल रे ड्रॉ कर लिया, ठीक है। उस पर मैंने मार्किंग भी कर दी वन वन सेंटीमीटर, आप कोई भी रेडियस ले सकते हैं। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, जो सेम होगा, ठीक है, मतलब कि नाम लिख देता हूँ मैं इसका, A one, A two, A three, ठीक है, ए थ्री है, ठीक है। ए थ्री को बी के साथ कनेक्ट करना है, ठीक है, इसको, इसको इंटरसेक्ट करना है। ये हमने ज्वाइन कर दिया है ए थ्री, ठीक है। तो अभी हमें कुछ इसकी काम लगेगी, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इसको यहाँ पर एक इसके बाबू, ठीक है, यहाँ हमने एक 90 डिग्री का एंगल बना दिया, ठीक है। 90 डिग्री का नहीं, मैं मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। एक वो ड्रॉ करना है। फिर उसके बाद यही सेम जो रहेगा आपको ए टू पे लेना है, ठीक है। ए टू पे आपने कर लिया, फिर आपको पता ही है क्या करना है, इसका, इसका मेजर, मेजरमेंट लेना है और इसको यहाँ से ऐसे काट देना है, ठीक है। ये मैंने काट दिया है, ठीक है, काट दिया है। अब इसको मुझे जोड़ देना है इससे करके, ठीक है। मैं आपको जोड़ देता हूँ, ठीक है। सो हमने ये भी कर लिया फाइनली, ठीक है। आपको इतना करना है कि एक लाइन बनाना है। ये हमारा फाइव सेंटीमीटर हो गया, ठीक है।
और ये हमारा सिक्स सेंटीमीटर हो गया और ये हमारा फोर सेंटीमीटर। एक acute acute angle ray draw कर दिया, ठीक है, हमने उसका नाम एक्स दे दिया, यहाँ पे ए, यहाँ पे बी, ठीक है। कुछ नहीं करना ज़्यादा। फिर उसके बाद हमें कुछ रेडियस लेना है जो कि इसको टोटल कर देना है। अभी आप बोल रहे हो इसका टोटल फाइव आता है, लेकिन नहीं, जो अगर डिनोमिनेटर बड़ा रहता है, ठीक है, तो उतना तक ही लेते हैं, ठीक है। अब ये ज़्यादा नहीं मालूम मुझे। तो यहाँ पर फर्स्ट ट्रायंगल भी पूछा गया है, तो साइड ऑफ फर्स्ट ट्रायंगल मतलब इसके बीच का, हमें इसको पूरा नहीं करना है। फर्स्ट ट्रायंगल क्वेश्चन ठीक से पढ़िए, ठीक है। तो इस इतना लेना है, फिर इसको यहाँ पर जोड़ देना है, ठीक है। तो यहाँ तक हो गया। अभी आपको लग रहा होगा ये हो गया, ठीक है, ये नहीं हुआ है अभी तक। इसको हम मान लेंगे ये हमारा बी, ये क्या नाम है, बी डैश, ठीक है, ये बी डैश हो गया, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, यहाँ से एक पॉइंट यहाँ लेके जाना है जो कि हमारा सी हो जाएगा, ठीक है। इसको हम सी दे देते हैं नाम, इसका नाम हम क्या देते हैं, सी, ए बी सी, ठीक है। तो यहाँ से हमें अभी उसको ले जाने के लिए, ठीक है, तो हमें कुछ नहीं करना पड़ेगा, कुछ नहीं। इसे क्या करना पड़ेगा, इसको जितना इधर लिया, ठीक है, उतना हमें इधर लेना है, ठीक है। ये हमने इधर ले लिया। यहीं पे दिक्कत आती है कि इसके आगे क्या कर रहे हैं, इसके आगे क्या कर रहे हैं, बी को एक एंगल बनाए, ठीक है, उसके एंगल के हिसाब से इतना इधर डालें, फिर उसका जो ये मेज़र आएगा, ठीक है, इसका जो मेज़र सेम है, फिर आपको इसको यहाँ पॉइंट पर रखना है, इसको ऐसे कट्टी कट्टी कर देना है, ठीक है। फिर आपको यहाँ से ये लाइन ज्वाइन कर देती तो मैं लाइन ज्वाइन करके दिखाता हूँ आपको, लाइन लाइन लाइन। जी हाँ गाइस, हम लोग आ चुके हैं हमारे वीडियो पे। तो यहाँ पर हमने ये लाइन ज्वाइन कर दिया, लाइन, ठीक है, आज से लाइन को लाइन बोला जाएगा। इसका नाम हम दे देते हैं सी डैश, ठीक है, ये डैश होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा एक प्रकार से पूरा काम ख़त्म हो गया है। आपको स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन में दिखा देता हूँ, ठीक है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट, ठीक है। अभी हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है, उसके बाद नहीं करेंगे क्योंकि काफ़ी लंबा वीडियो हो जा रहा है। तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो करना है कर लीजिए। एक बात और ध्यान रखना कि काफ़ी क्लियर होना चाहिए, गंदा उंदा नहीं कि घुस गए सुबह सुबह, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है, तो आपको क्या करना है कि ये जो पॉइंट है ना इससे, ठीक है, क्वेश्चन फोर में बोला क्या गया है actually, construct an isosceles triangle whose base is eight centimetre, ठीक है, हमने एट सेंटीमीटर यहाँ पर लग लिया और एल्टीट्यूड है four centimetre and another triangle whose side are one one and half time to the corresponding side of the isosceles, ठीक है। कुछ नहीं, बहुत इजी क्वेश्चन है। आपको यहाँ पर इसको इधर क्लिक करना है, ठीक है, ये आधे से ज़्यादा, ठीक है, आधे से ज़्यादा ले लेना है। यहाँ पर एक वीडियो ब्लर हो रही है भाई, तो यहाँ पर एक मार्क कर देना, ठीक है, यहाँ ऊपर के साइड ध्यान रखें, काफ़ी सफाई रखें। फिर सेम चीज़ यहाँ पे, एक यहाँ कर दिया, फिर वही पेंसिल उठा के, ठीक है, वही पेंसिल उठा के नीचे आर्क कर दीजिए। फिर वही पेंसिल उठा के एक मतलब आर्क इधर ले लीजिए, इधर से इसको ऐसे कट कट कर दीजिए, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, ये दोनों लाइन को सीधी खींचनी है, ठीक है, यहाँ पे पॉइंट पे आना चाहिए। तो आपने इतना कर लिया, अभी मैं फिर से बता देता हूँ आपको एक लाइन खींचनी है एट सेंटीमीटर की। यहाँ से आधे से ज़्यादा लेना है हमें, आइसोलेसी ट्रायंगल बोला है, तो यहाँ पर एक मार्क करना है, एक नीचे मार्क करना है, यहाँ से लेना है, एक मार्क करना है, एक मार्क करना है, ठीक है। इतना हो गया। अभी हमें पूछा गया, बोला गया है कि एल्टीट्यूड फोर सेंटीमीटर, ठीक है, तो हम इसकी मदद से इसकी इसको फोर सेंटीमीटर पर रख लेते हैं और ये हमने फोर सेंटीमीटर ले लिया है। फिर इसको यहाँ पे मिडल पे रखना है, फिर यहाँ पे एक देन आर्क, ठीक है, आर्क करना है, ठीक है। आपको ये अगर शक हो रहा है कि ये सही है कि नहीं, तो आप ये दोनों के बीच का मेजर कर लीजिए, ठीक है। एक परपेंडिकुलर बन गया ये हमारा। फिर आपको क्या करना है, ये पॉइंट से ये पॉइंट, ये पॉइंट से ये पॉइंट, ठीक है, मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो अभी ये देखते हैं हमारा सही है कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको मेज़र कर लेता हूँ वन से, मतलब मेरा आया फाइव एंड हाफ, ठीक है, और यहाँ पे भी कि फाइव एंड हाफ, ठीक है। तो ये मेरा सही है। यहाँ पर आप लिख दीजिए कितना आया, फाइव पॉइंट फाइव, और ये आया फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है। ये हमारा इतना हो गया, ठीक है। अभी क्या करना है हमें, वो एक्यूट एंगल वाली रे करनी है, ठीक है। एक्यूट एंगल वाली हमें रे निकालनी है, तो आइए उसको भी निकाल लेते हैं। पहले उससे पहले हमें दिया गया क्या है, फ्रैक्शन वन बाई टू, ठीक है, वन टू वन जा टू प्लस थ्री, तो थ्री अपॉन टू, ठीक है, थ्री अपॉन टू। अभी देखिए इसमें काफ़ी इजी रहता है, अगर हम कोई रे ऐसा खींचते हैं एक्यूट एंगल का, ठीक है, आप ये दोनों को प्लस करके भी कर सकते हो कि A one two three four five, अब बल्कि हम वन टू थ्री करेंगे, ठीक है। तो आइए करते हैं। चलिए यहाँ पर हमने एक एक्यूट एंगल ड्रॉ कर लिया, ठीक है। तो अभी सिंपल सा आपको पता ही होगा हमें क्या करना है कि अभी हम यहाँ पर पॉइंट लिख देते हैं। पॉइंट हमारा ए, ये सी, ठीक है, और ये जो रहेगा हमारा बी डैश रहेगा, और पॉइंट ये हो जाएगा बी, ठीक है। ये हमारा पॉइंट हो गया। तो हमें क्या करना है कि पॉइंट बी को ज्वाइन करना है ए फाइव के साथ, मतलब A one, A two, A three, A four और ए फाइव, ठीक है। फटाक से ज्वाइन करते हैं गाइस, ठीक है, मुझे भी थोड़ा रिवीजन करना है, तो चलिए फटाक से करते हैं हम, ठीक है। मैंने बी को ए फाइव के साथ कर दिया, ठीक है। अब यहाँ से हम कुछ रेडियस ले लेते हैं, ये हमने ऐसा कर दिया यार, मेरा ये कंपोज भी ना ख़राब हो गया, एक मिनट एक मिनट, ये हमने आर्क ले लिया। अब क्या करना है कि ए थ्री जो है, ठीक है, ए थ्री को भी ऐसे घुमा देना है थोड़ा सा। फिर ये दोनों के बीच का डिफरेंस करना है। एक हाथ से क्या क्या करें, एक हाथ से कुछ होता नहीं है बाबू भैया। फिर उसके बाद मैं थोड़ा घुमा लेता हूँ और यहाँ पे, अरे सॉरी यार, वेट जस्ट मिनट, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ काट के इसको, ये काट दिया आपने, ठीक है। फिर उसके बाद हमें कुछ नहीं करना है, फिर से जितना इधर लिया था उतना लेना है और ए थ्री से ये वाला आर्क जो है थोड़ा इसको बड़ा कर देना है। तो साला छोटा छोटा होते ना, मज़ा नहीं आवा ना। ये यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहा है गाइस, यहाँ पे, यहाँ पे, ये पॉइंट पे, ठीक है। इंटरसेक्ट जो जो इंटरसेक्ट हो रहा है उसको फटाफट मैं कर लेता हूँ। ऐसे भी यहाँ से मैं एंगल बनाऊँगा हमारे सी के लिए, ठीक है। तो पहले यहाँ पर हमें कुछ रेडियस पे इसे घुमा देना है इसे, जैसे हम इधर नीचे एंगल बनाते हैं। फिर क्या करना है कि इसको इतने पे ही कट्टी कट्टी कर देना, ठीक है। ये हो गया। फिर यहाँ से हमें एक लाइन ड्रॉ करनी है यहाँ तक। तो यहाँ पर हमने, ठीक है, यहाँ पे क्या किया कि इसका जितना भी माप था हमने इधर ले लिया, ठीक है। वो जो नीचे जैसे किया था वही किया। फिर यहाँ से हमने एक लाइन ड्रॉ कर दी, इसको थोड़ा बड़ा कर दिया, इसको सी डैश है, ठीक है, ये सी थोड़ा बड़ा हो जाएगा, ये डैश है, ठीक है। यहाँ पर हमारा पूरा कंस्ट्रक्शन तैयार हो चुका है। काफ़ी टाइम लगा इसमें, पर बहुत इजी है। मैं वीडियो बना रहा हूँ इसलिए थोड़ा लेट हो रहा है, नहीं तो रफ्तार है, ठीक है। स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन मैं आपको इधर राइट साइड में अभी दिखा दूंगा, ठीक है, दिखा रहा हूँ, फटाफट नोट कर लीजिए, बाद में मत बोलिए कि दिया नहीं सर सर।